बीटाउन सूपरस्टार सलमान खान की बात करें तो उपने फिल्मों के माध्यम से पने फैंस को एक नया संदेश देते रहते हैं उनके फिल्में जादा तर समाज को नया संदेश देने के बहाने से ही बनाई जाती है और सलमान खान खुद भी फिल्मों के माधियम से एक नया संदेश देते रहते हैं लेकिन अब यहाली में अभी उन्हों इंस्टाग्राम पर एक फोटो शेर की है जिस फोटो में वो शर्टलेस होकर नजर आ रहे हैं शर्टलेस में उनकी शांदार बोडी भी हमें देखने को मिल रही है सलमान खान ने यह फोटो शोचल मेडिया पर शेर करते हुए कुछ बाते भी लिखी है जिसे जानना आपके लिए बहुत ज़्यादा जरूरी है सलमान खान ने यह फोटो ट्विटर हैंडर पर शेर करते हुए लिखे हैं अगर दिखाना है, बीट करना है, मारना है तो महनत करके अपना लेवल बढ़ा के काम से मारो तो सलमान खान ने यह बाते अपनी इस फोटो के शार्ट शेर की है साथी एक बड़ा संदेश अपने फैंस के लिए भी उन्होंने दिया है उनके इसाब से अगर किसी को वीड करना, किसी को मारना है तो अपनी महनत के लेवल बढ़ा कर अपने काम से मारो तो सलमान खान की यह बाते जरूर उनके फैंस पसंद करेंगे साथी सलमान खान का यह 16 अवतार भी लोगों के बीच काफी ज़्यादा पसंद आएगा खैस सलमान खान के अगर फिल्म की बात करें तो इस समय अपनी फिल्म दबंग थिरी को लेकर काफी ज़्यादा चर्चाओं में बने हुए हैं और दबंग थिरी के लिए वो काफी ज़्यादा महनत भी कर रहे हैं सलमान खान की इस फिल्म को 19 दिसमबर 2019 को रिलीज किया चाना है हमारे बॉल विड इंडस्ट्री में अक्षे कुमार को यूँ ही खिलाड़ी नहीं कहा जाता ठीक इसी वीच एक मेकिंग वीडियो भी हमें देखने को मिल रही है जिसे खुछ सोचल मीडिया अकाउंट पर अक्षे कुमार ने शेर किया है इस मेकिंग वीडियो में अक्षे कुमार बाइक से स्टंड करते हुए नजर आते हैं लेकिन अक्षे कुमार एक मात्र ऐसे बनेता है जो बोड़ी डवल का इस्तिमाल जाद अतर नहीं करते है। अलकि शूट को करने के लिए एक्सपर्ट की निग्रानी भी रखे गई थी लेकिन इसके बावजूद भी अक्षे कुमार ने इस सिस्टेंट को खुद ही परफॉर्म किया। शूरवनसी की ये मेकिंग वीडियो शोचल मीडिया पर काफी जादा वाइरल भी हो रही है। रोई शेटी के निर्देशन में बन रही सूरवनसी फिल्म को 27 मार 2020 को रिलिस किया जाना वर इस फिल्म में एक्षे के प्रोजेट के डिना कैफ का हमें एहम रोल देखने को मिलेगा।